नमस्कार हमारे कैमरा का लेंज हमारी आँखों की तरह होता है अगर हम अंधेरे में होते हैं तो हमें कुछ भी साफ नहीं दिखता है और अगर बहुत ज़्यादा रोशनी में होते हैं तो आँख चौंद जाती है इसलिए कैमरा से रिकॉर्डिंग करते समय हमें रोशनी का बहुत ध्यान रखना होता है क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे दर्शकों को सब कुछ साफ दिखाई दे इस प्रशिक्षन श्रंखला में हम जानेंगे रोशनी के बारे में और ये कि अच्छी रोशनी में हम वीडियो कैसे ले सकते हैं साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि वीडियो निर्मान के समय में रिफ्लेक्टर और डिफ्यूजर का हम अच्छी रोशनी के लिए कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं तो आईए चले, रोश्नी के प्राकरतिक स्रोत होते हैं, सूरज और चंद्रमा, चंद्रमा की रोश्नी हमारे कैमरा के लिए बहुत ही कम होती है, और ना ही हमें रात के वक्त शूटिंग करनी होती है, तो हम अपनी वीडियो के लिए जिस प्राकरतिक स्रोत का इस्तेमाल करते क्रित्रिम स्रोत होते हैं बल्ब और ट्यूब लाइट पर अक्सर बल्ब या ट्यूब लाइट की रौश्णी इतनी कम होती है कि कैमरा में अच्छी वीडियो नहीं आती है हमें हमेशा यही कोशिश करनी होती है कि हम प्राकरतिक स्रोत का ही इस्तेमाल करें इसलिए हम अपनी ज्यादा तर शूटिंग बाहर ही करेंग ना कि कमरे के अंदर रौश्णी की तीवरता अलग-अलग हो सकती है जैसे संतुलित रौश्णी बहुत कम रौश्णी और बहुत ज्यादा रौश्णी हमें संतुलित रौश्णी में ही शूट करना चाहिए हम चाहें अंदर हूँ या बाहर हमें ध्यान रखना होगा कि रौश्णी संतुलित हो इसलिए अगर हम बाहर शूट कर रहे हैं तो ध्यान रखना होगा कि बहुत तेज धूप न हो यदि रोशनी ज्यादा होगी तो चीजें चमक की बज़ह से साफ नहीं दिखेंगे अंदर अक्सर कम रोशनी आती है रोशनी कम होगी तो अंधेरा सा दिखेगा बाहर प्राकरतिक यानि सूरज की रोशनी में भी हमें चाव ढूंड कर वहां शूटिंग करनी चाहिए हमें ये भी ध्यान रखना होगा कि कुछ धूप कुछ चाव नहूँ नहीं तो कहीं ज़्यादा चमक और कहीं ज़्यादा अंधेरा च्छाओं में समान रोशनी मिलती है अच्छी समान रोशनी वाला शौट कुछ इस तरह का दिखेगा जहां सब साफ से नजर आ रहा है कोई परचाई नहीं बन रही हमें इसी तरह का शौट लेने की कोशिश करनी चाहिए जमीन कम हो तो आप बोड़े में मिट्टी डालके और जैबी खाद रखके उसमें आप सबजी उगा सकते हैं हमारी रोशनी का स्रोत किस तरफ है? इसका ध्यान रखना जरूरी है लोगों या चीजों के उपर रोशनी जब सामने से पढ़ती है तब अच्छी लगती यदि रोशनी का स्रोत व्यक्ति ये वस्तू के पीछे है तो वो अंधेरे में देखेगा जैसे यहां यदि रोशनी साइड से आ रही है तो जिस तरफ से रोशनी आ रही है वो साफ दिखेगी पर दूसरे तरफ अंधेरा दिखेगा अगर रोशनी का स्रोत बिलकुल उपर है तो बहुत परचाई बनेगी जो अच्छी नहीं लगती लोगों की आखों के नीचे भी परचाई बन जाती है हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि हमारा रोशनी का स्रोत हमारे फ्रेम में ना आए वरना बाकी सारी चीजें अंधकार में दिखेंगी जैसे कि अहां जो दिखा उसमें से जरूरत पर गया कि हमें 200 का जरूरत है 500 का जरूरत लेकर अपना काम भी करती है पलस उसको 2 रूपे के हिसाब पर से वह अपना पैसा को वापस भी करती है हमारे प्राकरतिक स्रोत की दिशा समय के हिसाब से तै होती है वीडियो शूटिंग का सबसे सही समय सुबह का और शाम का होता है क्योंकि इन दोनों वक्त सूर्य की रौशनी बहुत तेज नहीं होती और ये वक्त शूटिंग करने के लिए उचित है सूर्योदय का समय और सूर्यास्त का समय शूटिंग करने के लिए सबसे उचित और उप्युक्त माना जाता है इसलिए इसको हम सुनहरे घंटे या गोल्डन आवर के नाम से भी जानते हैं इस समय रोशनी मंद और हलकी होती है या हम कह सकते हैं कि रोशनी सीधे नहीं पड़ती इस समय शूटिंग करने से विशय के रंग खिल कर और उभर कर आते हैं और इसके साथ ही साथ इस समय किसी भी प्रकार की परचाई का निर्माण नहीं होता और सभी वस्तूओं पर समान रोशनी पड़ती है एक और जरूरी बात अगर विशय चाया में है तो कैमरा को भी चाया में होना चाहिए और अगर विशय रोशनी में है तो कैमरा को भी रोशनी में रखना चाहिए यदि हम बाहर खड़े होकर अंदर कमरे की शूटिंग करेंगे तो कमरे में अंधेरा दिखेगा और यदि हम अंदर खड़े होकर बाहर की शूटिंग करेंगे तो बहुत ज्यादा रोश्नी दिखाई देंगे। हमें पूर्ण रूप से समान रोश्नी नहीं मिलती। ऐसे में हम कुछ आसान तरीकों से रोश्नी को समान बना सकते हैं। हमारे पास रिफ्लेक्टर और डिफ्यूजर होता है। जिससे हम कुछ हद तक रोश्नी को समान करने के लिए इस्तेमाल में ला सकते हैं। इसमें एक तरफ चमकीला होता है, जो रोशनी रिफ्लेक्ट करता है, यानि रोशनी देता है, और दूसरी तरफ समपारदर्शी होता है, जो रोशनी को थोड़ा मंद कर सकता है. जिविका में जूर लियाई, सब्ताही बैठक में दस रुपे आका जमा कर लियाई, तेकरावाद धीरे धीरे दूरुपे सेंग्राओं में भराच जमा कर छे, और एचार में जमा पैसा होई चे उठा का बीमारी में लग इलाज से इलाज कर वा छे, जाते जाते, मैं आपको क कभी भी सफेद रंके कपड़े न पहने, ध्यान दें कि वो धारीदार शर्ट न पहने, ज्यादा चमकदार प्रभाव और सफेद बैग्ग्राउंड से बचना चाहिए, अब चलता हूँ, और आशा करता हूँ कि आप सभी वीडियो बनाते समय रौशनी का ध्यान रखेंग करता करता हुए, करता है, अब चलता है, तो वो धन्यान शाशनी का थनिया जामान, mechanics ब ül नमस्के गोल को अच्छी तरफ लांगर करें नहां का बिंदाने ओ tutit कि करें नहां का वो ज hopsते हैं कि तर बीद तरेणीश और सम anteल्स में नहां मढ़त हैं कि नहां का थाप्ते हैं कि यह थायाँ Todo Hoy कि आप एॉ झाल झाल